नोड़ा पुलिस ने एक रेड की है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर यह संदिग्द शक्स है जिसको पुलिस ने पकला है SSP AJPAL शर्मा ने इस पूरे रेड का नितरतु किया है और यह एक संदिग्द शक्स है जिसको पुलिस ने अभी यहां से पकला है बता जा रहा है कि इसके कबजे से कुछ हतियार भी मिले है एक बड़े मामलों का आरोपी है वांटेट क्रिमिनल है अभी ये साफ नियुक आया की कौन है वांटेट क्रिमिनल है जिसको ले करके यहाँ पर नोईडा के इस इलाके में छुपा हुआ था पुलिस को खबर मिली थी और उसके बाद नोईडा पुलिस ने यहाँ पर रेट की है किराय की कमरे में यहाँ पर रह रह रहा था और अभी आप देख सकते हैं कि पुलिस अपनी कस्टडी में इस शक्स को ले करके यहाँ से जारी है आब देख सकते हैं यहाँ पर जो शक्ड़ से उसको पुलिस में पकड़ा है ये एक नरसंगार का आरोपी है बिहार में हुए नरसंगार का ये आरोपी है 50,000 रुपέ का इनामी बदमाश है कई मामलों में वांटेड था, बिहार सरकार ने 50,000 रुपए का इनाम रखा था, काफी समय से नोड़ा में छुप रहा था, नोड़ा पुलिस के हाथ ये बड़ी काम्याबी लगी है, सरकार ने इसकी तरफ से इनाम रखा था, पुलिस फिलाल इसके पूरे डेटवर को खंगा करी हुई है कि बिहार में इस पर 50,000 रुप इनाम था, जिसको कि अभी तस्दीक किया जा रहा है, अभी तक कि जो सूची हमें प्राप्त हुई है, कुल 13 मुकदमे, अपराजिक मुकदमे इस पर दर्ज हैं कर दो